हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है convert the following into grams. हमें केजी में दे रखा, हमें इसको कन्वर्ट करना है किसमें, ग्राम्स में। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि एक केजी में कितने ग्राम होते हैं। एक केजी में हमारे होते हैं वन थाउजेंड ग्राम होते हैं। कितने होते हैं? वन थाउजेंड ग्राम। ओके, अब मुझे फाइव के जी में देखना है, अगर वन में वन थाउजेंड है, टू में कितना हो जाएगा, टू थाउजेंड हो जाएगा, थ्री में थ्री थाउजेंड, फोर में फोर थाउजेंड। इट मीन क्या होगा, फाइव में कितना होगा, फाइव मल्टीप्लाई गया वन थाउजेंड। ओके, तो कितना हो जाएगा, फाइव थाउजेंड ग्राम हो जाएगा भाई। भाई एक में एक के जी में कितना होगा, वन थाउजेंड, टू में टू थाउजेंड, ठीक है। थ्री अगर मैं थ्री के जी करूँ तो कितना हो जाएगा भाई, थ्री थाउजेंड ग्राम्स हो गया। फोर में फोर, तो ये क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा। अब सिक्स के जी और सिक्स के जी और सिक्स एट्टी फोर ग्राम्स है, ये तो ग्राम्स में ऑलरेडी, इसको चेंज करेंगे तो क्या आएगा भाई, ये सिक्स मल्टीप्लाई वन थाउजेंड, क्योंकि एक में कितना होता है, वन थाउजेंड होता है, और प्लस सिक्स एटी फोर ही बाद में प्लस हो जाएगा, तो ये हमारा कितना हो जाएगा, six thousand plus six eighty four, तो ये हो जाएगा six thousand six hundred eighty four grams हो जाएगा। ओके भाई, ये तो ऑलरेडी ग्राम्स में ही हमने इसके साथ प्लस कर लिया, इसलिए टू के जी को टू इंटू कितना हो जाएगा, वन थाउजेंड, क्योंकि एक में कितना होता है, वन थाउजेंड होता, और प्लस फोर हंड्रेड तो ग्राम में, तो ये फोर हंड्रेड प्लस हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा ये two thousand plus four hundred, तो कितना हो जाएगा, टू थाउजेंड फोर हंड्रेड ग्राम्स हो जाएगा। ओके, अब यहाँ देखो थ्री के जी नाइन्टी ग्राम है, थ्री को मल्टीप्लाई कर दो वन थाउजेंड, क्योंकि एक ग्राम में कितना, एक के जी में कितना होता है, वन थाउजेंड ग्राम्स होते, और प्लस कर दो नाइन्टी ग्राम को, तो ये हो जाएगा थ्री थाउजेंड प्लस नाइन्टी, कितना हो जाएगा three thousand ninety grams. Okay, अब देखो एट, एट के जी में एट इंटू वन थाउजेंड और प्लस ट्वेंटी एट ग्राम्स है, तो इसको मैंने प्लस कर दो, तो ये एट थाउजेंड प्लस कितना हो जाएगा ट्वेंटी एट, तो हमारा कितना आ जाएगा eight thousand twenty eight grams हो जाएगा। एक के जी एक ग्राम, एक के जी में हमें मालूम कितने होते हैं, वन थाउजेंड होते, और प्लस वन कर दो कितना हो जाएगा one thousand one grams. Fifteen K G भाई फिफ्टीन के जी फिफ्टीन इंटू वन थाउजेंड कर दो, ओके प्लस एट ग्राम्स कर दो, ये कितना हो जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड हो जाएगा, प्लस एट कर दो कितना हो जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड एट ग्राम्स हो जाएगा। ओके।